Hello everyone, very good morning to all of you. उम्मीद करता हूँ आप सभी फिट एंड फाइन होंगे। वीडियो का पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए PDF Link वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, आप वहां से पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हो आंसर की के साथ। साथ में अगर आपने टेलीग्राम चैनल मेरा अभी नहीं ज्वाइन किया है तो टेलीग्राम का लिंक भी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो और साथ में ज्वाइन कर सकते हो टेलीग्राम, क्योंकि मैं जितनी भी daily classes free of cost होती हैं उन सब के लिंक टेलीग्राम पर ही अपलोड करता हूं। तो टेलीग्राम आप जरूर ज्वाइन कर लीजिए, वहीं पर आपको सारी क्लासेस के लिंक शेयर होते हैं। आज के इस वीडियो में हम लोग पाँच मई दो हज़ार इक्कीस के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर कवर करेंगे। उससे पहले दो अनाउंसमेंट है जो कि मैंने कल रात में भी आपसे इसके बारे में बात करी थी। ध्यान रखिएगा, चार दिन की बैक टू बैक क्लासेस चल रही हैं इस टाइम पर, जो कि सभी के लिए फ्री ऑफ कॉस्ट है अनअकैडमी पर ये स्पेशल क्लासेस। तीन तारीख से मैंने ये क्लासेस स्टार्ट करी थी। डेली दोपहर में तीन से चार ये क्लासेस हो रही हैं। तीन और चार तारीख को मैं स्टैटिक जीके एमसीक्यू की क्लास ले चुका हूं। अब आज है पांच तारीख, तो पांच और छह आज और कल करंट अफेयर की क्लास होने वाली है। ये जो करंट अफेयर की क्लास आज और कल होगी, इसमें जनवरी, फरवरी और मार्च दो हज़ार इक्कीस के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर मैं आपसे डिस्कस करूंगा। अनलॉक कोड है वरुण ट्रिपल सेवन। अगर आपने सब्सक्रिप्शन नहीं लिया है तो क्लास खोलते टाइम आपसे लिंक मांगेगा या फिर कोड मांगेगा, तो आपको कोड डालना है वरुण ट्रिपल सेवन। जैसे ही आप वरुण ट्रिपल सेवन लगाओगे आपकी क्लास खुल जाएगी फ्री ऑफ कॉस्ट। साथ में ऐसे स्टूडेंट जो कि जीएस का फुल कोर्स परचेज करना चाहते हैं, ये पेड कोर्स है, ध्यान रखिएगा, प्लस पे, तो आप अनअकैडमी प्लस पे सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। डिस्काउंट कोड है वरुण ट्रिपल सेवन। यहाँ पर भी अगर वरुण ट्रिपल सेवन आप लगाते हो वहां पर तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा। और साथ में एक और बहुत बड़ा इस टाइम पे ऑफर चल रहा है, वो ये ऑफर है कि एक साल के सब्सक्रिप्शन पे दो महीने का मुफ्त मिल रहा है सब्सक्रिप्शन, और अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन लेते हो तो चार महीने का फ्री सब्सक्रिप्शन मिल रहा है। ये बैच स्टार्ट हो रहा है सात तारीख से, और खास बात इसकी यह है कि डेली नब्बे मिनट की इसमें क्लास होने वाली है। History, polity, geography, science, eco, मैं सब कुछ इसमें कवर करने वाला हूं आपका आने वाले किसी भी वनडे एग्जाम के लिए। चाहे आप रेलवे देने जाइए, उसके बाद एसएससी देने जाइए, स्टेट पुलिस का एग्जाम दीजिए, कोई भी एग्जाम दीजिए, एक्स वाई जी, सारा काम आपका यहाँ से हो जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। पहला क्वेश्चन है आज का, आपसे कह रहा है Shangri La dialogue Asian security summit दो हज़ार इक्कीस का कौन सा देश होस्ट करेगा? इसको होस्ट करेगा इस बार सिंगापुर। क्या नाम है इसका? इसका नाम है Shangri La dialogue Asian security summit. इस समिट की खास बात यह है कि इसको सिंगापुर में चार और पांच जून को ऑर्गेनाइज किया जा रहा है। अभी फिलहाल यही न्यूज है। अगर ये कोविड की वजह से इनकेस टल जाता है तो फिर मैं आपको अपडेट कर दूंगा, लेकिन फिलहाल आपको ध्यान रखना है इस बार सिंगापुर इसको होस्ट करने जा रहा है। और लास्ट ईयर की अगर बात करें तो लास्ट ईयर भी ये होने वाला था, लेकिन ये कैंसिल हो गया था कोविड पैंडेमिक की वजह से। इस बार सेकेंड वेव तो पहले वाले से भी हाई है, तो देखने वाली बात होगी। इसी वजह से मैं बोल रहा हूं, अगर अभी तक तो यही न्यूज है, इन केस अगर कोई चेंजमेंट आता है तो मैं आपको अपडेट कर दूंगा। इसमें पार्टिसिपेंट्स होंगे दुनिया भर के कई देशों के टॉप मिलिट्री ऑफिसर यहाँ पर भाग लेंगे, साथ में डिप्लोमेट्स यहाँ पर पार्ट लेंगे, और दुनिया की बेस्ट वेपन मेकिंग कंपनीज जो हैं, जो कि बेस्ट हथियार बनाते हैं, वो सभी कंपनीज यहाँ पर <coughs> पार्ट लेने वाले हैं। जाहिर सी बात है, आपको समझ आ गया है, इसी वजह से इसका नाम है एशियन सिक्योरिटी समिट। ओके, तो सिक्योरिटी से जुड़ी हुई यहाँ पर वार्ता होगी, आपस में कंट्रीज वेपन से जुड़े हुए ट्रेडिंग पर बात करेंगे। सिंगापुर की कैपिटल है सिंगापुर सिटी, भूटान की कैपिटल है थिम्पू, मालदीव्स की कैपिटल है माले और मॉरिशस की कैपिटल है पोर्ट लुइस। मॉरिशस में इस टाइम पे प्रधानमंत्री कौन है? ये है प्रविंद जुगनौत। क्या नाम है? प्रविंद जुगनौत। मालदीव्स में इब्राहिम मोहम्मद सोली की सरकार है और सिंगापुर के इस टाइम पे प्रधानमंत्री हैं ली सेंग लुंग। क्या नाम है? ली सेंग लुंग। और भूटान में इस टाइम पे प्रधानमंत्री हैं लोटे शेरिंग। क्या नाम है? लोटे शेरिंग। अगला क्वेश्चन है, U S is going to set up its large Crimson solar energy power project in which place? आपसे क्वेश्चन का मतलब हिंदी में ये कह रहा है, अमेरिका जो है ये अमेरिका का आज तक का सबसे बड़ा सोलर एनर्जी पावर प्रोजेक्ट जिसका नाम है क्रिम्सन सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट, इसकी स्थापना कौन सी जगह पर करने जा रहा है? अमेरिकी सरकार इस सोलर प्रोजेक्ट की स्थापना करने जा रही है कैलिफोर्निया के डेजर्ट में। तो इसका नाम है, इस साइट का नाम है कैलिफोर्निया डेजर्ट। यहाँ पर आज तक का अमेरिका का सबसे बड़ा सोलर पावर प्लांट लगाया जाएगा जिसका नाम है क्रिम्सन सोलर एनर्जी प्रोजेक्ट। इसके बेनिफिशियरी, जब ये प्लांट पूरा बनके तैयार हो जाएगा तो इसकी मदद से नब्बे हजार घरों में बिजली पहुंचाई जाएगी वहां पे। ओके, और इसको बनाने के लिए दो हजार एकड़ जमीन पूरी लग रही है जिसको एक्वायर किया है अमेरिकी सरकार ने, और इसको बनाने में जो लागत आने वाली है वो आ रही है पाँच सौ पचास मिलियन डॉलर। अमेरिका में आपको पता ही है जे बिडेन की सरकार है। अगला क्वेश्चन है, recently which tournament has been postponed because of Covid? Corona virus pandemic की वजह से इनमें से कौन सा टूर्नामेंट है जिसको पोस्टपोन कर दिया गया है? आप सभी को पता है, मुझसे पहले ये न्यूज आप सभी को पता थी, ये है I P L. I P L को पोस्टपोन कर दिया गया है कोविड पेंडेमिक की वजह से। ऐसा अचानक से क्या हो गया कि I P L आधे से ज्यादा हो चुका था, लेकिन अब जाकर करीब करीब आधा हो चुका था, तो अब जाकर इसको पोस्टपोन कर दिया गया। ऐसा इस वजह से कि कई सारे प्लेयर्स और स्टाफ कोविड पॉजिटिव निकल आए, जिसकी वजह से फाइनल जो I P L committee है और बी सी सी आई, इन दोनों ने साथ मिलकर क्या किया, फैसला लिया कि I P L को अब पोस्ट कर पोस्टपोन करना ही बेहतर होगा। और अगर जो बड़े नामों की बात करी जाए तो आप लोगों ने नाम सुना होगा लक्ष्मीपति बालाजी, पहले भारतीय क्रिकेट ये खेल चुके हैं इंटरनेशनल लेवल पर, बॉलर हुआ करते थे, फास्ट बॉलर, या फिर आप मीडियम पेसर भी इनको बोल सकते हो। ये इस टाइम पर चेन्नई सुपर किंग्स के बॉलिंग कोच हैं। तो लक्ष्मीपति बालाजी पॉजिटिव निकले हैं, साथ में संदीप वॉरियर्स जो कि के के आर से बिलोंग करते हैं, कोलकाता नाइट राइडर्स से वरुण चक्रवर्ती भी हैं, ये सब कोविड पॉजिटिव पाए गए हैं, जिसकी वजह से फाइनली ये फैसला लिया गया है। और आपको पता है पिछला एडिशन I P L का कहां पर हुआ था? भारत से बाहर हुआ था ना। ये कहां पर हुआ था? ये हुआ था अबू धाबी में। कहां पर? Abu Dhabi.
इस टाइम पर बी सी सी आई के चेयरपर्सन कौन है? क्या आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हो? अगर आपको पता है तो लिखकर बताइए कमेंट बॉक्स में। आज का आपसे क्वेश्चन यही है, can you please tell me the name of B C C I chairperson. B C C I की स्थापना कब करी गई थी? उन्नीस सौ अट्ठाईस में। बी सी सी आई का हेडक्वार्टर है मुंबई। अगला क्वेश्चन है, recently India's first three D printed house has been inaugurated in which I I T? आपसे कह रहा है भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड हाउस जिसका शुभारंभ कहां पर किया गया, कौन से आई I T में? भारत के पहले थ्री डी प्रिंटेड हाउस का इनॉग्रेशन आई I T Madras में अभी हाल ही में निर्मला सीतारमन के द्वारा वर्चुअली किया गया। अब समझिए ये है क्या, थ्री डी प्रिंटेड हाउस होते क्या है। Three D printed house basically एक कंप्यूटराइज्ड टेक्नोलॉजी है जिसकी मदद से घर बनाए जाते हैं। अब आप कहोगे ऐसी कैसी ये टेक्नोलॉजी है जिससे घर बनाए जाते हैं, कंप्यूटर की मदद से घर बनाए जाते हैं। देखिए three D printed house technology को, इसी को एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग के नाम से भी जाना जाता है। क्या बोलते हैं इसको? Additive manufacturing. इसमें क्या होता है, कंप्यूटर की मदद से घरों का थ्री डायमेंशनल शेप्स तैयार किए जाते हैं और उसके बाद आप देख रहे हो ऐसी करके एक ये पूरी लॉबी तैयार कर दी गई है। अब इस लॉबी में आप देख रहे हो ये एक प्रॉपर स्टैंड है और ये एक प्रॉपर स्टैंड है, इस स्टैंड से लगा हुआ ये स्टैंड है। अब आप देख रहे हो एक साथ यहाँ पर लगातार ये घर बनते जाएंगे। मतलब कहने का कि ये जो दीवारें बन रही हैं इनमें कंक्रीट साथ में जिप्सम भी यूज किया जाता है, जिससे क्या रहता है कि लागत भी कम आती है, ये दीवारें जल्दी बन के तैयार होती है और साथ में ठोस भी ज्यादा रहती है। क्योंकि जो जिप्सम है इसकी खास बात होती है कि इसमें नमी जितनी ही मिलेगी, पानी जितना ही पड़ेगा, ये इतना ही ठोस होता चला जाता है। तो इसकी खास बात यह है, आप देख रहे हो मतलब एक ही ऐसा मैकेनिज्म प्लेटफॉर्म है जिसके अंदर कई सारे घरों को एक साथ तैयार कर दिया जा रहा है। ये क्या होता है, ये जो मशीन आपको दिख रही है ये लगातार इस पे व्हील के थ्रू घूमती रहेगी घूमती रहेगी, आगे भी जा सकती है पीछे भी जा सकती है, ठीक है। तो कहने का मतलब अगर इसके ऊपर सीमेंट चढ़ा तो सीमेंट यहाँ पर भी उतर जाएगा, इसके बाद ये आगे बढ़ जाएगी, इस वाले घर में सीमेंट उतारेगा फिर आगे बढ़ जाएगी, ऐसा करके उतारता चला जाएगा। अगर उसने ईंट एक बार ली तो ईंट लगाती जाएगी ये मशीन, एक बार ऐसे फिर आगे बढ़ जाएगी फिर आगे बढ़ जाएगी, मतलब एक काम एक ही बार में पूरे घर में हो जाएगा। आपको पता है three D printed house technology की खास बात क्या है? आप इसकी मदद से सिंगल स्टोरे होम, मतलब कहने का कि एक आपका ड्राइंग रूम, एक बेडरूम, बाथरूम, किचन, इतना आप पांच दिन के अंदर बना सकते हो। केवल पांच दिन के अंदर फुल फर्निश्ड इसके मदद से तैयार किया जा सकता है। बात आगे समझ। और ये जो मशीनरी है, जाहिर सी बात है ये कंप्यूटर बेस्ड टेक्नोलॉजी के थ्रू कंट्रोल करी जाती है। तभी मैंने आपको बोला कि three D printed house technology basically इसको एडिटिव मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी भी बोला जाता है।
अब सोचो इसकी मदद क्यों पड़ी, भारत सरकार ने इसकी स्थापना आई I T Madras में क्यों करी है? क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा एक स्कीम चलाई गई है जिसका नाम है हाउसिंग फॉर ऑल। साल दो हज़ार बाईस तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार इस लक्ष्य को प्राप्त करना चाहती है कि भारत में बिलो पॉवर्टी लाइन को, जितने भी गरीबी रेखा से नीचे हैं उनके अपने घर होने चाहिए प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत। तो उसको अचीव करने के लिए three D printed house technology की स्थापना करी गई है आई I T Madras के अंदर। उम्मीद करता हूं आपको ये सब कुछ समझ आ गया होगा, पूरा सिनेरियो क्या है। अगला क्वेश्चन है, Serum Institute of India is going to invest three hundred million U S dollar in which country? ये बहुत बड़ी न्यूज है। सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया, इसके सी ई ओ कौन है? इनका नाम है आदर पूनावाला। इन्होंने अभी हाल ही में अनाउंस किया है कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया तीन सौ मिलियन डॉलर इन्वेस्ट करने जा रहा है एक देश में, और ये देश कौन सा है? जाहिर सी बात है ये होगा ब्रिटेन। ब्रिटेन क्यों? क्योंकि ब्रिटेन में ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के द्वारा जो कोविड वैक्सीन का फॉर्मूला था वो सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया से शेयर किया गया था। तब जाकर सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने जो ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी चाहते थे उस तरीके का पूरा वैक्सीन तैयार किया है, ठीक है, जिसको आप एस्ट्राजेनेका के नाम से जानते हो। तो जो एस्ट्राजेनेका है, सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया ने इसको बनाया और पूरी दुनिया भर में इसकी भारी डिमांड चल रही है, जिसकी वजह से सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया को पहले से कहीं ज्यादा फायदा मिला है। और यही रीजन है कि सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया target लेकर चल रहा है, तीन सौ मिलियन डॉलर इन्वेस्ट करेगा वो आगे आने वाले टाइम पे, कहां पर? ब्रिटेन में। यहां पर सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के सी ई ओ आदर पूनावाला ने यह भी अनाउंस किया है कि इनका टारगेट है अगले कुछ सालों में वन बिलियन डॉलर के प्रॉफिट को टच करना, यू के की ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर। ओके, और इन्होंने एक बात और स्पेसिफाई करी है कि बहुत जल्द सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया कई सारे सेल्स ऑफिस भी खोलेगा और इसकी वजह से कई सारी जॉब्स भी निकलने वाली हैं सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया में, काफी रोजगार निकलेगा इसमें। तो आने वाले टाइम पर सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया से जुड़ी हुई नौकरियों पर भी आप ध्यान देना, अगर इसकी नौकरी मिल जाती है तो बुरी नहीं है। और by the way, Serum Institute of India इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासठ में करी गई थी, इसका हेडक्वार्टर है पुणे और इसके सी ई ओ कौन है? आदर पूनावाला। यू के की कैपिटल है लंदन, जापान की कैपिटल है टोक्यो, ब्राजील की कैपिटल है ब्राजीलिया, फ्रांस की कैपिटल है पेरिस। अगला क्वेश्चन है, which state or U T government has announced financial assistance of rupee five thousand to all rickshaw and taxi drivers? ये कौन सी राज्य सरकार या यू टी सरकार है जिसके द्वारा अभी हाल ही में अनाउंस किया गया कि जितने भी ऑटो रिक्शा ड्राइवर्स और टैक्सी ड्राइवर्स हैं उन सभी को पांच पांच हजार रुपए की वित्तीय सहायता ये सरकार देगी। ये है दिल्ली में अरविंद केजरीवाल की सरकार। इनके द्वारा अनाउंस किया गया है कि जितने भी auto rickshaw driver, taxi drivers Delhi के अंदर कार्य कर रहे हैं उन सभी को कोविड पेंडेमिक की वजह से पांच हजार रुपए की वित्तीय सहायता सीधे अकाउंट में दी जाएगी अरविंद केजरीवाल सरकार की तरफ से। ओके, यहाँ पर आपको बता दूं, सिर्फ ऑटो रिक्शा और टैक्सी ड्राइवर के लिए नहीं है, एक और अनाउंसमेंट अरविंद केजरीवाल के द्वारा किया गया है। ये अनाउंसमेंट है कि जितने भी कंस्ट्रक्शन वर्कर्स हैं उनको भी पांच पांच हजार रुपए दिए जाएंगे। तो आपसे कैसे भी क्वेश्चन पूछे आप तैयार रहना उसके लिए। और दिल्ली में गवर्नर कौन है? अनिल बैजाल। गोवा में प्रमोद सावंत की सरकार है, गवर्नर है यहाँ पर भगत सिंह कोश्यारी। उत्तराखंड में त्रिवेंद्र सिंह, माफी चाहता हूँ, त्रिवेंद्र सिंह रावत ने तो रिजाइन कर दिया, अब यहाँ पर तीरथ सिंह रावत की सरकार है और यहाँ पे गवर्नर है बेबी रानी मौर्य। राजस्थान में अशोक गहलोत की सरकार है और गवर्नर है कलराज मिश्र। अगला क्वेश्चन है, which state or U T government has announced free ration kit for next two months more. ये कौन सी राज्य सरकार या यू टी सरकार है जिसने अभी हाल ही में अनाउंस किया है कि अगले दो महीने तक और मुफ्त में राशन सामग्री ये देंगे? तो ये भी अरविंद केजरीवाल की सरकार है। इनके द्वारा अभी ये दो अनाउंसमेंट हाल ही में किए गए हैं। देखो मैं आपको बता दूं, पिछले पेंडेमिक में अरविंद केजरीवाल की सरकार ने अनाउंस किया था, करीब बात हो गई अक्टूबर नवंबर के आसपास की, इन्होंने उस टाइम पर अनाउंस किया था कि दिल्ली सरकार अगले छह महीने तक राशन किट मुफ्त में देगी। तब से छह महीने हो चुके हैं, तो अभी फर्दर दो महीने और के लिए इन्होंने अनाउंस कर दिया है कि किसी को भी दुकानों पर जाने की जरूरत नहीं है। ध्यान रखिएगा, ये पूरे दिल्ली वासियों के लिए लिए नहीं है, ये मत समझिएगा, ये बिलो पॉवर्टी लाइन की बात हो रही है, बी पी एल की बात हो रही है, गरीबी रेखा से नीचे वालों के लिए बात हो रही है। तो उनको दुकान में जाने की जरूरत नहीं है, उनके घर घर जाके सरकार की तरफ से रेशन किट उनको प्रोवाइड करी जाएगी अगले दो महीने के लिए। पंजाब में कैप्टन अमरिंदर सिंह की सरकार है, गवर्नर है यहाँ पर वी पी बदनौर। उड़ीसा में नवीन पटनायक की सरकार है, गवर्नर है गणेशी लाल। बिहार में नीतीश कुमार की सरकार है और गवर्नर है यहाँ पर फागू चौहान। और आपको पता है ये जो फ्री रेशन किट मिल रही है, कितने लोग इसके बेनिफिशियरी हैं? बहत्तर लाख लोगों को ये सुविधा दी जा रही है दिल्ली के अंदर। अगला क्वेश्चन है, आपसे कह रहा है द्रविड़ मुनेत्र कशगम, ये एक पार्टी का नाम है द्रविड़ मुनेत्र कशगम, जिसको डी एम के बोलते हो आप इन शॉर्ट। डी एम के के द्वारा अभी हाल ही में तमिलनाडु का चीफ मिनिस्टर किसको अनाउंस किया गया है? तो डी एम के अभी हाल ही में आपको पता ही है वहां पे विधानसभा के इलेक्शन तमिलनाडु में जीत चुकी है और इनके द्वारा अनाउंस किया गया है कि तमिलनाडु के मुख्यमंत्री कौन होंगे। इनका नाम है M K Stalin. M K Stalin is the head of Dravida Munnetra Kazhagam this time, अभी इस टाइम पर चल रहे हैं, ठीक है। एंड ये जो द्रविड़ मुनेत्र कशगम है, इस पार्टी की स्थापना पता है कब करी गई थी? इसकी स्थापना नाइनटीन फोर्टी नाइन में करी गई थी। और ये जो एम के स्टालिन है, आने वाले सात मई को शपथ ग्रहण करेंगे मुख्यमंत्री के रूप में तमिलनाडु में। तमिलनाडु के अभी मुख्यमंत्री कौन थे? ये थे ई के पलानी स्वामी। तो ई के पलानी स्वामी ने अभी कल ही के दिन तमिलनाडु के गवर्नर जो हैं बनवारी लाल पुरोहित, उनको अपना रेजिग्नेशन सौंप दिया है, त्याग पत्र उन्होंने दे दिया है। <coughs> पता है ना आपको, चीफ मिनिस्टर अपना रेजिग्नेशन किसको देता है? गवर्नर को देता है ना। और ऐसे ही प्राइम मिनिस्टर अपना रेजिग्नेशन किसको देता है? प्रेसिडेंट को, राष्ट्रपति को।
अगला क्वेश्चन है, who has won world snooker title two thousand twenty one? साल दो हज़ार इक्कीस का अभी हाल ही में वर्ल्ड स्नूकर टाइटल किसने जीता? स्नूकर टाइटल दो हज़ार इक्कीस का इस बार जीता है मार्क सेल्बी ने। क्या नाम है? Mark Selby. Selby कहाँ के खिलाड़ी है? ये ब्रिटिश खिलाड़ी है, ब्रिटेन से बिलोंग करते हैं। और आपको पता है interesting fact, world snooker title इन्होंने पहली बार नहीं जीता है, ना ही दूसरी बार, चौथी बार इन्होंने जीता है। ये चौथी बार है जब वर्ल्ड स्नूकर टाइटल इन्होंने जीता है। यहाँ पर अगर बात करें तो इन्होंने किसको डिफीट किया फाइनल राउंड में? इन्होंने शॉन मर्फी को हराया। शॉन मर्फी कहाँ के खिलाड़ी हैं? मर्फी भी ब्रिटिश खिलाड़ी है। तो एक तरीके से देखा जाए तो फाइनल जो हुआ है ये दोनों ब्रिटेन के ही खिलाड़ियों के बीच में हुआ है। सेल्बी भी ब्रिटिश खिलाड़ी है और मर्फी भी ब्रिटिश खिलाड़ी है। जॉन हैगिंस ये कहाँ के खिलाड़ी हैं? ये स्कॉटलैंड के खिलाड़ी हैं। और नील रॉबर्टसन ये कहाँ के खिलाड़ी हैं? ये ऑस्ट्रेलियन स्नूकर हैं, ऑस्ट्रेलिया के खिलाड़ी हैं। अगला क्वेश्चन है, who has become the new R B I deputy governor? अभी हाल ही में आर बी आई के नए डेप्यूटी गवर्नर के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? आर बी आई के नए डेप्यूटी गवर्नर बने हैं टी रविशंकर। और इन्होंने किसको सक्सीड किया? देखो इंपॉर्टेंट थिंग यहाँ पर आपको ये भी ध्यान रखनी कि रविशंकर ने किसकी जगह ली है, तो इन्होंने बी पी कानूनगो की जगह ली है। किसकी? B P Kanungo. B P Kanungo अभी हाल ही में दो अप्रैल को रिटायर हुए हैं, तो <coughs> तो उनको सक्सीड किया है किसने? टी रविशंकर। क्योंकि ये इंपॉर्टेंट इसलिए है कि आपसे ये पूछ सकता है ना कि कौन से डेप्यूटी गवर्नर को सक्सीड किया है। ओके, कई डेप्यूटी गवर्नर हैं, उनमें से किसकी जगह पर टी रविशंकर आए हैं। Then you have to know कि बी पी कानूनगो को सक्सीड इन्होंने किया है। और टी रविशंकर की बात करें तो इससे पहले ये आर बी आई के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर की पोस्ट पर थे, तो अब ये बन गए हैं R B I deputy governor. R B I के गवर्नर कौन है इस टाइम पे? शक्तिकांत दास। आपको ध्यान रहना चाहिए, शक्तिकांत दास आर बी आई के पच्चीसवें गवर्नर हैं। आर बी आई की स्थापना उन्नीस सौ पैंतीस में करी गई थी, उन्नीस सौ चौंतीस एक्ट के तहत। इसका हेडक्वार्टर है मुंबई। अगला क्वेश्चन है, recently Manas Bihari Verma has passed away, he was a what? आपसे कह रहा है अभी हाल ही में मानस बिहारी वर्मा जी का निधन हो गया, ये क्या थे? जस्टिस थे, म्यूजिशियन थे, साइंटिस्ट थे या राइटर थे? मानस बिहारी वर्मा जी एक साइंटिस्ट थे और ये एरोनॉटिकल साइंटिस्ट थे। आपको पता है इनका कार्यकाल डी आर डी ओ के साथ रहा है। इन्होंने डी आर डी ओ में पैंतीस साल एज अ साइंटिस्ट सर्व किया हुआ है और अभी हाल ही में इनकी उत्कृष्ट सेवा के लिए दो हज़ार अठारह में इनको पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया था। मात्र तीन साल पहले इनको पद्मश्री से सम्मानित किया जा चुका है। और आपको एक चीज जानकर खुशी होगी, ये मैं बात करता रहता हूँ बार बार एल सी तेजस की, एल सी तेजस की मैं बात करता हूँ ना, लाइट कॉम्बैट तेजस एयरक्राफ्ट जो है इंडियन एयरफोर्स का, इस एयरक्राफ्ट को बनाने में पूरा पूरा योगदान इनका है। उस टीम को कई बार इन्होंने ही ऑपरेट किया है जिनके द्वारा तेजस बनाया गया है इंडिजिनसली। आपको पता है ना, तेजस पूरे तरीके से भारत में ही निर्मित एयरक्राफ्ट है इंडियन एयरफोर्स के पास, तो उसका पूरा क्रेडिट मानस बिहारी वर्मा जी को ही जाता है। तो अब ये नहीं रहे, इनका देहांत हो गया। अगला क्वेश्चन है, who has been appointed as an acting chairperson of National Human Right Commission? अभी हाल ही में एन एच आर सी के नए एक्टिंग चेयरपर्सन के रूप में किसको अपॉइंट किया गया है? एक्टिंग चेयरपर्सन के रूप में एन एच आर सी के अपॉइंट किए गए हैं प्रफुल्ल चंद्र पंत। क्या नाम है इनका? प्रफुल्ल चंद्र पंत। <coughs> प्रफुल्ल चंद्र पंत साहब की अगर बात करें तो इससे पहले ये एन एच आर सी के मेंबर थे, तो अब ये एन एच आर सी के एक्टिंग चेयरपर्सन बन गए हैं। और जब ये एन एच आर सी के मेंबर बनाए गए थे दो हज़ार सत्रह में, उससे पहले ये कहाँ पर थे? उससे पहले ये सुप्रीम कोर्ट के जज थे। तो दो हज़ार चौदह से लेकर दो हज़ार सत्रह तक इन्होंने एज अ जज सुप्रीम कोर्ट में सर्व किया हुआ है। उसके बाद एन एच आर सी में इनकी एंट्री हुई, वहां पर मेंबर थे और अब एक्टिंग चेयरपर्सन बन चुके हैं। एन एच आर सी के पहले चेयरपर्सन कौन थे, क्या आप बता सकते हो? चलिए मैं बताता हूं। इनका नाम है रंगनाथ मिश्रा। क्या नाम है? Ranganath Mishra. He was the first chairperson of National Human Right Commission. अगला क्वेश्चन है, who has won Portuguese Grand Prix two thousand twenty one? अभी हाल ही में पोर्चुगीज ग्रैंड प्रिक्स दो हज़ार इक्कीस का टाइटल किसने जीता है? जाहिर सी बात है लुइस हैमिल्टन। लुइस हैमिल्टन ने एक बार फिर से एक और ग्रैंड प्रिक्स जीत लिया है और ये कौन सा है? Portuguese Grand Prix. Number one पर रहे Lewis Hamilton, Max Verstappen number दो पर, वेल्ट्री बोटास नंबर तीन पर रहे और सर्गियो पेरेज नंबर चार पर रहे। लुइस हैमिल्टन मर्सिडीज टीम से खेलते हैं, मैक्स वेर्स्टैपन रेड बुल से खेलते हैं, वेल्ट्री बोटास भी मर्सिडीज से खेलते हैं और सर्जियो पेरेज ये रेड बुल से खेलते हैं। ठीक है, अब एक चीज और ध्यान रखना है आपको, कई बार आपसे कार रेसर्स के जो कंट्री होते हैं ये कहाँ से बिलोंग करते हैं ये भी पूछता है। तो लुइस हैमिल्टन कहाँ से बिलोंग करते हैं? ये ब्रिटेन से बिलोंग करते हैं, ब्रिटिश खिलाड़ी हैं। मैक्स वेर्स्टैपन ये बेल्जियम से बिलोंग करते हैं, वेल्ट्री बोटास आपके बिलोंग करते हैं फिनलैंड से। कहाँ से? फिनलैंड। और सर्गियो पेरेज कहाँ से बिलोंग करते हैं? ये खिलाड़ी हैं मैक्सिको के, मैक्सिको। आपको पता है साल दो हज़ार उन्नीस से बीस में सबसे ज्यादा ग्रैंड स्लैम किसने जीते हैं? लुइस हैमिल्टन ने ही जीते हैं। और इसी वजह से, इनकी इस उपलब्धि की वजह से दो हज़ार बीस में ब्रिटेन की क्वीन के द्वारा इनको नाइटहुड से भी सम्मानित किया गया था। किससे? नाइटहुड से। तो आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है साल दो हज़ार बीस में नाइटहुड से किस कार रेसर को सम्मानित किया गया था? तो ये लुइस हैमिल्टन ही है जिनको सम्मानित किया गया था। उम्मीद करता हूं सभी क्वेश्चन आपके क्लियर हो गए होंगे। फर्दर कोई भी डाउट है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। आज की बात यहीं तक रहेगी और ध्यान रखिए जिन क्लासेस के बारे में मैंने आपको बताया हुआ है, अगर आपने बीच से वीडियो को ज्वाइन किया है तो क्लास के स्टार्ट में देख लीजिए, मैंने काफ़ी अनाउंसमेंट किए हैं, उसमें से देख लीजिए। क्लासेस ज़रूर अटेंड करिए। आज दोपहर में तीन से चार में करंट अफेयर की क्लास में फिर से मुलाकात होगी। Bye everyone, take care, have a nice day. अपना ख्याल रखिए, आपका दिन मंगलमय हो।